हैपी दिवारी फ्रेंड्स तो मॉर्निंग के अभी बज़ें हैं पांच बच कर 59 मिनट्स और ये मेरे रोच का रूटीन है जो मैं उठती हूँ मॉर्निंग फ्रेंड्स जो है मैं नाश्टा बना चेकी और नाश्टा बस कांदा भजिया बनाया पापा भी जा रहे हैं आदेन को छुटी नहीं है तो मॉम्मी मुली सिर्ण नॉर्मल मुझ बना दो पैर में वह आ जाएंगे तो खाना खाएंगे तो इसके लिए में और हस्बंट जी खाने जाएंगे तब फिर से विधजिया बनाऊंगे और आज है मंडे आज भी है मेरा व्रत तो अभी जो है टाइमिंग का अप लोगों को बता जाएंगे छे बज रहें अभी जो है अब पांच बजी के उठी थी और फांच बजे उठने के बाद मैंने बनाया बना की हो गया और उसकी बाद मैं अपने गूमी में आ रही हूँ आप सोने के लिए अभी सोंगी फिर आड़ बजे तक उठीगी इसके बाद घर के काम करूंगी तो अज बहुत जादा काम हो त तो मैं आपको सप्राइज देंगी बट आपकल नहीं आई वो आज आने वाली है बट मैं सोच रही है 24 तारी और आज लक्ष्मी पूजा तो आप सब लोगों को हैपी दिवाली दिवाली के बहुत सारी शुप कामना है मेरे फैमिली से सबी के तरब से आपको हैपी दिवाल तो आप 24 तारी के मौनिंग का समय है तो मैंने सुचा कि ना वीडियो जादा में लंबा नहीं करना चाहती है वे सुची छोटे चोटे पार्ट में ही सारे चीजे में शेर करना चाहती है तो अब कल आपको में बहुत ज्यादा लेट होगी हम उन्हें संगरपाली भी बनाया अब आपर मैंने लिएनर बनाया अपर सब लोग खाए पर बहुत जादा कर ठाकावट होगे और कल से जादा आज बहुत ठाकावट होने वाने है तो बहुत साहीं काम है तो शुची दो बंटा निन तो लेए तो मैं सुची ते वीडियो को ज्यादा लंबा नहीं को नहीं आप दूखराया ना ये आप देख सकते हैं दूखराया ना ये आप देख सके हो जाधा दूखराया और कोड़ी सुझ गया मेरा अब भी इसको आना था आद देवाली है तो ये फोड़ी आईए मुझे ऐसा क्यों होता है प्लीज पताईएगा हमेशा मुझे जादा करके होट के पास ही ने करते तो मुझे थोड़ा आएगे दीजेगा मैं कुछ क्या करूं उसके लिए प्लीज प्लीज पताईएगा मैं क् कुछ दिन अच्छे से रेती फिरा जाती है तो यहां पे अभी मैं पूरे घर के काम करने के बाद लग गई हूं कांदा भजिया बनाने मतलब पकोड़ी बनाने मैं सुची क्यों ना इलूब नाश्टा कर ले उसके बाद मैं जो है थोड़ा लेट से जो है खाना बनाऊंग लगता है तो यहां पे जो है मैंने आज मंदी पूर अच्छे से साफ कर दिया पोच डिया है सारी बरतन वग्द्रे में ने दो दिये क्योंकि राश्राम को जो है लक्ष्पी फूजा करना है तो और लाइटिंग हम दो ने इसलिए में लगाने वाले थे पर लाइट भी थोड़ा थोड़ा में शेयर करें दोंगे आप लोगों के साथ और आज है है तब आज 24 तारीके तो आप सभी लोगों वो हैपी दिवाली और और आप लोग किस तरीकी से दिवाली मना रहे प्लीज बताईएगा बहुत अच्छा लग रहा है और अभी पूरा दिन में सूद्वित्र कथा तो तो सबसे पहले हैं भी गार्म करने के बाद में बाताफ भी पसेएगाएं अब काजव बदाम पिस्ता तो यहां पे मैंने काजु गदाम और इलाइचिय चारोजी लिया था तो यह चारोग अच्छे से वूज देना है उसके बाद इसके अंदर मैंने बासमती राइस जो है आदा गुंटा पहले दो के सुखा लिया था उससे मिक्सर में बारिक दरबरा पीस लिया अब उसके बाद इसके अंदर मैंने डाला और इसे दो से तीन मिनट अच्छे से हमें भूना है कंटिनू जिसका थोड़ा सा कलर चेंज हो जाए उसके बाद यहां पे मैंने एक गिलास पानी डाला है अभी जब इसमें उबाल आ जाएगा तो हम इसके अंदर डालेंगे गरम गरम दूद दूद डालने के बाद आप देख सकते हो अच्छे से जो है खीर पक रही है अभी मैंने शक्कन नहीं डाला है तो चलिए फिर दूसरा काम कर लेते हैं जब तक खीर पक रही है अब यहां पे मैं वेच पुलो बनाने के लिए टोको रगदी गयास पे गरम होने के लिए और इसके अंदर तेल बी डाल दी हूँ और यहां पे सारे अख़्े मसारे मैंने ले लिए हैं जैसे लवंग, इलाइची, काली मेरी, सा, जीरा, बड़ी, इलाइची, तेजबत्ता और यह सारी चीज़े मैंने लिए अब इसके अंदर ये तिल गरम होने के बाद डाल देंगे और इसे अच्छे से बूनेंगे उसके बाद अब इसके अंदर हम डालेंगे हरी मेर्च, तो आपको तीखा जैसा चाहिए आप कर सकते हो, तो यहां पे मैंने तीन से चार हरी मेर्च को बीच में सिफ कट करके डाल दिया है, अब इसके अंदर हम डालेंगे प्याज, तो यहां पे मैंने दो मिडियम साइज क प्याज लिये थे जिसको लंबे-लंबे पीस में मैंने कट कर दिया था, अभी हमें आप प्याज को अच्छे से भूनना है जब तक इसका कलर ना चेंज हो जाए, तब तक हमें इसे continue चलाना है, और इसे अच्छे से 100 नेरा कलर लाने तक हमें इसे भूनना है, प्याज भूनन तब तक हम इसके अंदर डालेंगे काजू, जी हाँ, वेच पुलो में अगर आप काजू डालते हो, फ्रेंट खाने में बहुत जादा टेश्टी लगता है, तो आप ज़रू ट्राइ किजेगे, ये रेस्पी बहुत इजी और सिंपल शेयर कर रही हूँ, यहाँ पे मैंने एक तो यहाँ पे अद्रक लसुन का पेश्ट डालेंगे, और इसे अच्छे से हम चलाएंगे, एक से दो मिनट जिसका ये कच्चा पन जो है, निकल जाए, तो इसे अच्छे से हमें भून लेना है, और कंटिनू चलाना है, ग्यास का फ्लेम हमें मीडियम ही रखना है, पे मैंने बीन्स, आलू, और फुलावर और मटर डाल दिया है, मैंने इतनी सबजी आली, अभी से बुनना है, जब तक सबजी का कलर चेंज नो हो जाए, अब यहाँ पे देख सकते हो, अच्छे से सबजी का कलर जो है, चेंज हो गया, अच्छे से पक चुका है, अब इसके बात हम जो है पानी एड करेंगे और उसे फिर हम दम पे रखेंगे, तो यह हमारा वेज पुलाव बनके रेडी हो गया, बहुती सिंपल, यम्मी और टेस्टी है, और फटा-फट बनने वाली रेसिपी आप आसानी से घर पे बना सकते हो, तो यहाँ पे दो से तीर मट अच् पकने के लिए छोड़ देंगे प्रोड़ करेंगे चार। यहां पे जो है एक तरब मैंने खीर किया था और एक तरब वेजपुला तो समस्द University वेजपुला बन Nikgo dabei हैं तो यहां पे मैंने गाज पर कडाई ही रग दी है, उसके अधर मैंने सरसो का तीन से चार बड़े चमस तेल डाल दिया है उसके बाद तेल अच्छे से गरम हो जाए इसके अंदर तेज पत्ता और प्याज डालना है और जब तो उसका कलर ना चेंज हो जाए तब तक इसे पकाना है और एक तरब मेरी खीर भी बनके रेड़ी हो गई मैं थोड़ा टाइम के बाद इसके अंदर शक्कर एड़ कर दी थी उसके बाद इसे 5-7 मिनट और पकाया था तो हमारी खीर बनके रेड़ी हो गई यह वेज पुलाओ भी तो यहां पर मैं सूरन की सबजी बना रही हूँ प्याज लाल होने के बाद अच्छे से इसके अंदर हम बारी बारी चोटे चोटे पीस में सूरन डाल देंगे रूसे भी बूनेंगे यहां पर अब मैं मिक्स कर रही हूँ घाटी यहाँ पे मैं घाटी बनाने वाली हूँ तो यहाँ पे भूजे चेनी की डाल है जिसको मैंने अच्छे से मिक्सर में पीस लिया है इसके हल्दी, नमक, अजवाइन, धनिया, लसुन, मर्चा और तेल डाल के से अच्छे से मिक्स करना है खाने में बहुत जादा टेश्टी लगता है और मैं हर दिपावली में यह बनाती है मेरे घर में सभी का फेवरेट है हमारे यहाँ जो है सुरन की सबजी दिवाली में बनती है यह फ्रेंड ओब सूब माना जाता है तो यहाँ पे आप जेते हैं तो सुरन का कलर जो अच्छे से चेंज हो गया है गोल्डन हो गया है तो अब इसके अंदर हम जो है मसाले अड़ करेंगे तो अभी इसके अंदर हम डालेंगे अद्रक लसुन का पेष्ट गरम मसाला उसके बाद है धनिया पाउडर टरमाटर यह सारी चीज़े लाल मिच पाउडर यह सब हम मैंने मिक्सर में सब को पीस दिया था तो उसकी ग्रेवी जो है अच्छी बनती है टेश्टी बनती है अगर आप इस तरीके से पीस के अगर डालेंगे तो बहुत ज़्यादा अच्छा लगता है अभी इससे अच्छे से बुनना जबता कि ओईल ना चुटे तक तक यहां पे आप देख सब तो अच्छे से ओल चुट गया है और अभी हम इसके अंदर डालेंगे लाल मिच पाउडर तो यहां पे मैंने मसाला पिष्टे समय भी डाला था तो मैंने और भी डाल दिया यहां पे गरम मसाला, धनिया पाउडर यह सारी चीज़ों को हमें डाल लेना है मिक्सर में आपको सिब लासून, अद्राव को टमाटर को ही पिष्टना है और उसके बाद आपको पूरे सुखे धनिये जो रहते हैं गरम मसाला गरम मसाला पौडर आपको याइड करना है अब इसके अंदर हम नमक याइड करेंगे अभी से पकने के लिए छोड़ देंगे जब तक मसाल अच्छे से नहीं पकता तब तक हम इसे ढग कर मेडिया फ्लेम पर पकाना है उसके बार ढटकन अठाके फिर हमें चलाना है तो हमारी जो मसाले बनके रेडियो हो जाएंगे मतलश पॉड़ जाएगा अच्छे से फिर इनदर डालेंगे पानी तो आप तंड़ा पानी भी डाल सकते है गरम पानी भी तो यहाप देखंते हम आपने पान informaçãoा अच्छे से पक चुका है तो अभी इसे हम मैंने जितना आपको पानी चाहिए ग्रेवी चाबू साब से डाल सकते हैं तो यहाँ पे मेरी सब्जी सूरन की बंके रेडी हो गई है आप देख से तो इतनी यम्मी और टेश्टी है उपर से धनिया रोडा सा कस्तुरी है मैंने डाल दिया था और यहाँ पे मुझे इतनी ग्रेवी चाहिए और सूरन अच्छे से पक चुका है तो यहाँ पे मेरा खीर वेज पुला और सूरन की सब्जी हो गई है अब यहाँ पे मैं बना रही है घाटी आपको नॉर्मल जो है मैंने घाटी का मसाला बता दिया है अगर आपने नहीं देखा रहे तो मेरे पिछले वीडियो में भी मैंने डाला है पहले भी मैंने घाटी रेसिपी शेयर की है तो यहाँ पे अच्छे से आटो के लोई बना कर उसके इंदे मसाले बन के फिर इस तरीके से बनाना है खाना बनाने के बाद फ्रेंड में लग गई रंगोली बनाने और यहाँ पे मेरी रंगोली बन चुकी है और यहाँ पे आप देख सकते शाम का समय हो गया है इतने फटाफट घर के काम करने के बाद फिर मैंने ये सारी चीजे की और यहां पर कितना अच्छा लग रहा है ना लाइटिंग और ये तोरण भी जो है हमारी भावी है जिनों ने हमें बना के दिया जो सब भी लुक तारिफ करते तो थाइंक यू अब यहां पर लक्षमी पूजा के तैयारियां शुरू होगी है तो यहां पर हमारे यहां पहले घर में रीत रिवाज है कि पहले दिया जलाया जाता है देवी देवताओं को फिर सूप से जो है इसे होका जाता है तो सबसे पहले वही करना पड़ता है फिर दिया जो है एक द लक्षमी जी का फोटो रखे हैं फूल है हारे फल है नारियल है यह सारी चीज़े रखे हैं और यहां पर घर में पूझा हो रहा है और यह देखे प्यारी सी मौसी और यह देखिए हमारा प्यारा सा टीवी जो आप लोगों को मैं सप्राइज देने वाले थी तो मुझे भी प्सूरत सा मंदिर और यहां पर मैं रेडी हो चुकी हूँ बहुत घाई गई हो जाता है फ्रेंड इतना तेवार में काम पढ़ जाता है मुझे जैसा जो मिला मैं पहन लियो मैं रेडी हो गई वतैय्य में कैसी लग रही है और यह बैंगल्स मैंने पहन लिया है तो यहां पूजा थोड़ा उनका बाकी था तो वो करने लगे तो एक एक करके हम लोग भगवान के पूजा किये और बोला मौसी के तरफ से आप सभी लोगों को हैपी दिवाली और परी मौसी कैसी लग रहे है भी नहीं साड़ी उनको पहना आया है और नहीं अभी चूड़ी भी पहनी है यहां पर हाना अच्छा है अपने भी रेड़ी हो गई आप देख सकते हैं यह साड़ी में ने तीज में पहनी थी वही साड़ी में पैन दें अभी जल दाए पूजा तो बचाती है आवा आवा जल्दी आवा यह है मौसी साथ यह है सास्तुमां बोला है कि दिवाली बोल सब लोग कुछ रहे आगे बड़े बस यह पनो कामना है अगे पूजा हो रहा है अब जाएंगे चाड़ी का पूजा करने और हन्मान जी के मंदिर भी जाएंगे तो अभी दोशा जगह जाना है तो सब कर लेंगे वीडियो बना लेते हैं अब हम लोग का घर का पूजा हो गया है अभी हमने थोड़ा फोटो अगरा निकाला हना और अभी जा रहे हैं गाड़ी के फूजा करने और हन्मान जी के मंदीर तो देख सकते हैं आप लोग मेरी घर के फूजा हटो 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 यह देखिए है फोन आ गया किसी का सब को हैपी दिवाली सभी लोग को मेरी तरफ से हैपी दिवाली तीर से मैं बो तो हमारी जो एक आड़ी की भी पूजा हो गए यो मंदिर से भी जाके आ गए हैं सब हो गया है बहुत अच्छे से टाइम पर पूजा पाथ हो गया और खाना भी मेरा जो मैंने दोनों टाइम का एकी बार बना लिया है अपस्ट को में शेय्ट किया है अपको अगिसे板 क geographरों में दॉपकार और जदस डूदर गई का है झाहिवाणी द्वीद सतंग में तरह इतलन को रहा है तोुस्वेलग्स अपना च्ल सकता है कितना सुजा-सी पर मुज़ा सबता हो में बहुत लेट हो गया था सोने में और हम सुबें लेट ही उठे हैं, साड़े आड़ बजे हम उठे हैं, अभी टाइमिंग साड़े नौ बज रहा है, अभी मैं घर के कामों में लग गया हूँ, क्योंकि कल रात तो मैंने सारी चीजे छोड़ी थी, कुछ भी नहीं किया था, तो इसके लिए पूरा रख दिया, अभी घर का काम कर जई हूँ, बहुत अच्छे से दिवाली गया, जैसा चारत अपसे कई घुना अच्छा गया, तो बहुत अच्छा लगा, और आप लोग ने मेरी नई टीवी तो देखी लिए, जो हमने ली है, जो आप लोगों के पर ये स्टैंड निकाल देंगे, और दूसरा वाला स्टैंड लाए हम वो लगाएंगे, तो नई टीवी जब लगेगी, तो उसका भी मेरी वीडियो आप लोगों के लिए ज़रूर निकालूंगी, तो आप लोगों की दिवाली कैसे गई प्रीज बताईएगा, बहुत मिलेगा, तो इसमें मैं एड नहीं करूंगी, आप लोगों को मिलेगा मेरा नेक्स वीडियो देखने के लिए, और यह वाले वीडियो का मैं यही प्रेंड करती हूँ, आप लोगों को मैं प्रीज वीडियो में, बाबाई, आने हैप्य दिवाली,